कहते हैं कि एक माँ सब कुछ सहन कर सकती है, मगर अपने बच्चे की बेइज्जती नहीं। जी हाँ, क्योंकि माँ एक ऐसी शख्स होती है हमारी जिंदगी में जो हमारे लिए सब कुछ है। माँ भगवान का दूसरा रूप होता है और माँ के लिए उसके बच्चे सबसे अहम होते हैं, अपने पति से भी ज्यादा। माँ एक बारी को अपने पति को छोड़ सकती है, मगर अपने बच्चों को नहीं। शायद कुछ ऐसी ही अब जबरदस्त लड़ाई इन दो हसीनाओं के बीच होगी। नमस्कार, आप सभी देख रहे हैं Next9news और मैं हूं आपकी होस्ट नैन्सी। यकीनन ही आप यहां पर सोच रहे होंगे कि किन दो हसीनाओं के बीच अब लड़ाई होने वाली है। दरअसल जनाब आपको बता दें कि यहाँ पर हाल ही में देखा गया था अरबाज खान को, वो भी अपनी गर्लफ्रेंड जॉर्जिया के साथ। यहाँ पर एक डिनर डेट रखी गई जहां पर बेटे अरहान भी पहुंचे, अरहान भी देखे गए और वहीं दूसरी ओर यहाँ पर साफ तौर पर देखी गई कहीं ना कहीं जॉर्जिया भी। कुछ तस्वीरें हम लगातार आपको दिखा रहे हैं, आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं किस तरीके से यहाँ पर जॉर्जिया मलाइका और अरबाज के बेटे के साथ हरकत करती है। यानी कि मीडिया के सामने इतनी अनकंफर्टेबल हो गई जॉर्जिया कि वो अरहान को इग्नोर करने लगी। ये यकीनन ही अब मलाइका बर्दाश्त नहीं करेंगी। भाई मलाइका का रिश्ता अरबाज से भले ही खत्म हो गया हो, मगर मलाइका अपने बेटे अरहान से काफी मोहब्बत करती है। कहीं ना कहीं डाइवोर्स के बाद भी जो कस्टडी रही वो मलाइका के पास ही रही और मलाइका अक्सर ये बात कहती है कि उन्होंने अपने बेटे से कभी भी कुछ नहीं छुपाया, क्योंकि वो अपने बेटे के सामने अपनी जिंदगी की सारी सच्चाई को रखना चाहती थी। भले ही वो आज अर्जुन कपूर को डेट कर रही हैं, मगर उनके बेटे सब कुछ जानते हैं। यानी कि कहीं ना कहीं जो माँ अपने बेटे से इतनी मोहब्बत करती है, तो जॉर्जिया का इस तरीके का बर्ताव अब मलाइका बर्दाश्त नहीं करेगी। और ये कहना भी गलत नहीं है कि दूसरी शादी से पहले मलाइका अरोड़ा अब जॉर्जिया को नहीं छोड़ेंगी। आपको बता दें कि जिस तरीके से अरहान जो है कई बारी देखा गया है कि खान परिवार में भी जाते हैं और खान परिवार के तमाम सदस्यों के साथ वो आउटिंग भी करते हैं। अब ऐसे में पिता अरबाज से भी उनकी मुलाकात होती है और हाल ही में हमने कुछ तस्वीरों के जरिए आपको साफ तौर पर दिखाया कि इस मुलाकात में अरबाज इतने व्यस्त रहे कि बेटे के साथ गर्लफ्रेंड क्या कर रही है वो उन्होंने गौर ही नहीं किया। अब ऐसे में कहीं ना कहीं अरबाज और अगर मलाइका की बात करें तो ये दोनों का तलाक हुआ है जब से, तब से देखा जा रहा है कि दोनों ही अपनी जिंदगी में आगे बढ़ गए हैं।
दोनों ही कहीं ना कहीं अपने नए लाइफ पार्टनर को चुन बैठे हैं। मलाइका अर्जुन कपूर के साथ खुश हैं तो वहीं दूसरी ओर अरबाज जॉर्जिया के साथ। हालांकि दोनों ने अभी तक दूसरी शादी नहीं की, सिर्फ महज ये डेटिंग का सिलसिला चल रहा है। अब देखना यही होगा कि क्या ये दोनों कभी दूसरी शादी करेंगे या फिर ये डेटिंग का सिलसिला, घूमना फिरना यूं ही चलता रहेगा। मगर वहीं जहां हमने प्रोग्राम की शुरुआत इस चीज से कही थी कि माँ सब कुछ सह सकती है मगर अपने बच्चे की बेइज्जती नहीं, तो देखना यही होगा कि क्या रिएक्शन यहाँ पर मलाइका का आएगा जब मलाइका इन तस्वीरों को देखेंगे। फिलहाल आज के इस प्रोग्राम में बस इतना ही, पर हाँ, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।